नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ वक्ता। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar ji. Doctor साहब, आपको बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। पीएम की सुरक्षा में चूक पर BJP का बड़ा वार, हादसे को बताया Khalistani connection और Congress की साजिश। वीडियो में धमकी देते नजर आए अराजक तत्व। PM Modi पर एडीजीपी की चिट्ठी से बड़ा खुलासा, खुली Punjab सरकार के दावों की पोल, बताया पहले से थी रास्ता रोकने की प्लानिंग। Supreme Court पहुंचा पीएम की सुरक्षा में चूक का मामला, आरोपियों पर कार्रवाई की मांग, CM channi ने भी बनाई जांच कमेटी। कोरोना केसों पर Delhi के स्वास्थ्य मंत्री Satyendar Jain की भविष्यवाणी, बोले आज Delhi में आ सकते हैं 14,000 नए केस, संक्रमण दर 14% तक पहुंचने की आशंका। चुनाव आयोग की रडार पर आई Imran Khan की पीटीआई, report में खुली विदेशी चंदे की चोरी की पोल। सबसे पहले बात PM Modi के मुद्दे पर हो रही सियासत पर। PM Modi की सुरक्षा में हुई बड़ी चूक को लेकर BJP ने चन्नी सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। जहां एक ओर अमित शाह एक्शन मोड में हैं, तो वहीं दूसरी तरफ BJP ने मोदी की सुरक्षा में चूक की घटना का Khalistani connection और Congress की साजिश करार दिया है। BJP ने ट्विटर पर दो मिनट छह सेकंड का एक वीडियो जारी किया है, जिसमें यह दिखाया गया है कि कैसे प्लानिंग के तहत ट्रकों से रास्ता पहले ही रोका गया है। यहाँ कुछ पुलिसकर्मी भी दिखाई दे रहे हैं, कुछ अराजक तत्व ये धमकी देते नजर आ रहे हैं कि हम PM Modi की रैली नहीं होने देंगे। साथ ही रैली में जाने वालों को भी धमकाया जा रहा है, BJP के झंडों को तोड़ा जा रहा है। सर, पीएम की सुरक्षा में जो चूक हुई है उसमें खाली Khalistani connection सामने आ रहा है, क्या Congress की भी इसमें मिलीभगत है?
देखिए, बिल्कुल मिली भगत है, इसमें कोई शक है ही नहीं। ये घटना पांच तारीख की है। तीन तारीख को पन्नू का एक वीडियो आया, यही सिख फॉर जस्टिस, जो जिस संगठन ने लाल किले पे तिरंगे का अपमान करने वालों को ढाई लाख डॉलर देने की पेशकश की थी।
जी। जी।
और जो तीन तारीख को जो वीडियो पन्नू का आया है, उसमें वो साफ-साफ कहता हुआ पा रहा है, पाया जा रहा है कि जो कोई भी PM Modi को रोकेगा उसे अस्सी लाख रुपए दी जाएंगे।
जी।
और वो लंबा चौड़ा भाषण दे रहा है कि किस तरीके से पंजाब के अंदर उसको घुसने नहीं देना है, रैली नहीं करने देनी है, उसको घेर लो, उसको ये कर दो। और छह तारीख को, मतलब आज, उसने एक नया वीडियो जारी किया है जिसमें वो सेलिब्रेट करता हुआ नजर आ रहा है।
जी।
अब प्लानिंग तो पन्नू बना रहा है
हम्म।
और उसको जमीन पे एग्जीक्यूट चन्नी सरकार कर रही है।
जी।
किसने बता दिया कि प्रधानमंत्री की का काफिला जो है इस रास्ते से गुजरेगा? किसने बताया कि भाई वो सड़क से आने वाले हैं? कैसे वहां पे पुलिस वालों ने वहां से लोगों को हटाने की कोशिश नहीं की? अब ये जग जाहिर हो गया किस तरीके से पुलिस के आंखों के सामने, और इस तरह के तमाम वीडियोज आ रहे हैं कि जो लोग रैली के लिए जा रहे थे उसको पुलिस वाले रोक रहे थे।
जी।
तो यही है कि सरकार वहां पे चल रही है कि तमाशा चल रहा है, इसके खिलाफ तो कार्रवाई बिल्कुल होनी चाहिए।
जी डॉक्टर साहब, अगली खबर भी पीएम की सुरक्षा में चूक पर। पीएम के साथ हुआ हादसा इंटेलिजेंस फेल्योर था या फिर किसी बड़ी साजिश का हिस्सा, इसे लेकर कई सवाल हैं और जवाब अब भी तलाशे जा रहे हैं। इस बीच पंजाब के एडीजीपी की चिट्ठी से बड़ा खुलासा हुआ है, जिससे पंजाब सरकार के दावों की पोल खुल चुकी है। एडीजीपी की चिट्ठी के मुताबिक पंजाब सरकार को किसानों के प्रदर्शन की पहले से जानकारी थी। एडीजीपी ने पंजाब पुलिस को लिखे पत्र में यह भी कहा है कि पांच तारीख को बारिश के अनुमान के साथ किसानों का धरना है, इसीलिए सुरक्षा के खास इंतजाम किए जाने चाहिए। बावजूद उसके भी ये बात छुपाई गई, एसपीजी के झूठ बोला गया और अब चन्नी सच सामने आने के बाद नौटंकी दिखा रहे हैं। सर, पीएम की सुरक्षा में चूक पर एडीजीपी की चिट्ठी ने कई राज खोल दिए हैं, आगे क्या होगा?
देखिए, तीन चिट्ठियां सामने आई, एक एक तारीख, एक दो तारीख और एक चार तारीख की। ये तीन चिट्ठियां हैं और इन सारी चिट्ठियों में साफ-साफ लिखा जा रहा है, एक तारीख को ही ये तय कर लिया गया था कि वेदर कंडीशन खराब होगा और इसलिए वो सड़क से जाएंगे, और तमाम लोगों को, जिम्मेदार लोगों को ये बताया गया था कि पूरे रूट को सैनिटाइज करके रखना है।
जी। हम्म।
अब जब प्रधानमंत्री वहां से मूव करने का प्लान जब बनता है वहां पे, तो एसपीजी को पंजाब की पुलिस के द्वारा क्लियरेंस दी जाती है कि अब आप जा सकते हैं।
जी।
और दूसरी तरफ आप देख रहे हैं किस तरह के सबूत सामने आ गए कि पुलिस वाले ही ये आंदोलन जीवियों को बता रहे हैं कि अब 20 मिनट में प्रधानमंत्री आने वाले हैं।
जी।
तो सरकार की सबसे बड़ी चूक ये है कि अगर ठीक है वेदर खराब है, हेलीकॉप्टर से नहीं जा सकते, किसान प्रदर्शन करने के लिए इकट्ठा हो गए हैं, तो एसपीजी को ये जानकारी दे दी जानी चाहिए थी कि भाई रास्ते में ये प्रॉब्लम है।
जी। हम्म।
लेकिन आपने क्या किया, आपने एसपीजी को क्लियरेंस भी दे दी और आंदोलन जीवियों को बाकायदा रोड ब्लॉक करने की अनुमति, साजिश और साथ ही साथ जो वीडियोस आ रहे हैं शर्मनाक कि पंजाब के पुलिस के लोग उस आंदोलन जीवियों के साथ चाय पी रहे हैं और वहां पे घोषणा की जा रही है कि अभी कोई यहां से कोई नहीं जाएगा, 20 मिनट में प्राइम मिनिस्टर आने वाले हैं।
जी। हम्म।
तो कहने का मतलब यह है कि सब कुछ सारे लोग जान रहे हैं कि क्या हुआ और चन्नी को फोन किया जा रहा है तो ये चीफ मिनिस्टर ऐसा है कि फोन उठाता भी नहीं है।
जी। हम्म।
तो ये तो मिली भगत बिल्कुल साफ है। एक खालिस्तानी वहां से घोषणा कर रहा है, उसको जमीन पे ये सारे लोग जो है वो बाकायदा एग्जीक्यूट कर रहे हैं उसके प्लान को, और चीफ मिनिस्टर ऐसा है कि सारी चीजों को डिफेंड भी कर रहा है।
जी डॉक्टर साहब, अगली खबर भी PM Modi से जुड़ी हुई है। PM Modi की सुरक्षा में चूक पर राष्ट्रपति ने चिंता जाहिर की है और उनसे फोन पर बातचीत के बाद मुलाकात की। वहीं दूसरी तरफ ये मुद्दा Supreme Court तक भी पहुंच चुका है। सीनियर एडवोकेट मनिंदर सिंह ने इस मामले से जुड़ी जनहित याचिका दायर की है। याचिका में कहा गया है कि इस तरह की सुरक्षा में चूक स्वीकार्य नहीं की जा सकती। पंजाब सरकार को उचित निर्देश देने, उत्तरदायी लोगों के खिलाफ सख्त एक्शन लेने की मांग की गई है। जैसे ही मामला Supreme Court तक पहुंचा तो चन्नी सरकार ने मामले की जांच के लिए हाई लेवल कमेटी बना दी। सर, मामला Supreme Court तक पहुंचा तो चन्नी ने इतनी जल्दबाजी में कमेटी बना डाली।
अभी कमेटी बनाने से क्या फायदा? सारा प्लान, सारे साजिश का सरगना तो वही है।
जी।
जब सब चीजें चीफ मिनिस्टर के दफ्तर से हो रही है, ये जांच कमेटी बिठाने का नौटंकी किस बात के लिए?
हम्म।
मसला Supreme Court गया है, लेकिन Supreme Court से क्या होगा? कुछ नहीं होगा। Supreme Court ये कहेंगे कि भाई ये चूक नहीं होनी चाहिए, वो नहीं, ज्ञान दे दिया जाएगा।
जी।
यहां एक्शन कब होगा, लोग ये जानना चाह रहे हैं कि चन्नी सरकार के को बर्खास्त कब किया जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी हो या देवगौड़ा हो या आगे 20 साल 25 साल तक कोई भी हो,
जी।
प्रधानमंत्री की सुरक्षा के साथ इस तरह का खिलवाड़, उसके ऊपर गंदी राजनीति, ये अक्षम्य है। इस सरकार के खिलाफ अगर मोदी सरकार आर्टिकल 356 इस सरकार को बर्खास्त करके वहां पे राष्ट्रपति शासन लागू नहीं करती है, तो ये कहना पड़ेगा कि जो ब्रीच हुआ है, जो चूक हुई है, और इस चूक के लिए सारे लोग जिम्मेदार हैं, स्वयं प्रधानमंत्री मोदी भी इसके लिए जिम्मेदार होंगे।
जी डॉक्टर साहब, अब बात कोरोना संकट पर। कोरोना का नया वेरिएंट omicron देश में तेजी से पैर पसार रहा है। वहीं Delhi में आज कोरोना के 14,000 नए मामले मिलने की आशंका है। स्वास्थ्य मंत्री Satyendar Jain ने कहा है कि पॉजिटिविटी रेट लगभग 14% तक बढ़ सकता है। राजधानी में अब तक omicron से किसी भी व्यक्ति की मृत्यु नहीं हुई है। अभी Delhi में lockdown की जरूरत नहीं है। वहीं बुधवार को Delhi में कोरोना के दस हजार छह सौ पैंसठ मामले सामने आए थे और संक्रमण दर ग्यारह दशमलव अट्ठासी प्रतिशत थी। सर, Delhi के स्वास्थ्य मंत्री कोरोना मामलों पर लगातार भविष्यवाणी कर रहे हैं, तो क्या इसकी लगाम लगाने के लिए भी भविष्यवाणी नहीं कर सकते?
देखिए, ये तो हमेशा होता आया है, पिछली बार दूसरी लहर में भी। ये आगे चलते हैं, बहुत फ्रॉड किस्म के लोग हैं ये आम आदमी पार्टी वाले।
जी।
कल घोषणा कर रहा था ये कि पांचवी लहर आ गई, लोग तीसरी की बात कर रहे हैं, ये पांचवी पे चल रहा है। ये इनका घोड़ा ज्यादा तेज चलता है और जब कभी भी स्थिति खराब होती है ये केजरीवाल बहाना बांध करके वो अंदर घुस जाता है, भाई हम क्वारंटाइन हो गए।
जी।
ये कम तमाशेबाज नहीं है कि जब अव्यवस्था चारों तरफ होती है तो वो मनीष सिसोदिया और ये आ जाएगा प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए, और नहीं जब सब कुछ नॉर्मल होता है, सब कुछ ठीक होता है, वो तिरंगा झंडा दो क्रॉस में लगा करके सामने में खड़ा करके रिकॉर्डिंग करके टेलीविजन चैनलों को भेज देता है, बिना सवाल जवाब किए हुए उसके स्टेटमेंट को चलाते रहो।
हम्म, हम्म।
और मीडिया ने, खास करके टेलीविजन चैनल वालों ने केजरीवाल से पैसे खाकर Delhi की अव्यवस्था को कभी नहीं दिखाया। ऐड चल रहा है, कोई सवाल नहीं पूछेगा कि ये जो केजरीवाल खांस रहा था, अब ये कह रहा है कि भाई हम क्वारंटाइन पे चले गए हैं, कुछ सिम्टम्स हैं, मुझे कोरोना हो गया है। उसके पांच दिन पहले तक कभी Punjab में तो गोवा में तो कभी उत्तराखंड में, हर जगह वो खांसता हुआ नजर आ रहा था बिना मास्क के। कोई दूसरा लीडर होता तो मीडिया लिंच कर दी होती, लेकिन गुलाबी गुलाबी जो नोटों का जो बंडल इनके मुंह में ठूस दिया गया है, उसी वजह से कोई सवाल Delhi के ऊपर नहीं उठाता।
जी।
और ये भविष्यवाणी कर रहे हैं कि चौदह परसेंट पॉजिटिव पॉजिटिविटी रेट पहुंच जाएगा, और साथ साथ ये भी कह रहे हैं कि lockdown की जरूरत नहीं। भाई तुमने किया क्या? पॉजिटिविटी रेट चौदह परसेंट ना जाए उसके लिए तुमने कौन से कदम उठाए हैं? शराब की दुकान खोलने के बजाय कोई दूसरा काम ही नहीं, काम धंधा इन लोगों के पास बचा ही नहीं है। सारी पॉलिटिकल पार्टियां, केंद्र सरकार हो राज्य सरकार हो, सब लोगों ने तमाशा बना दिया है। सारे लोग रैलियां कर रहे हैं, किस बात के लिए भाई? ये दोगलापन ठीक नहीं है कि आप टेलीविजन पे आकर के बड़े बड़े लीडर्स भाषण दें कि सोशल डिस्टेंसिंग करना है और शाम में फिर रैली में चले जाएं। मैं बार बार कहता हूं, इन पे भरोसा मत कीजिए। अपनी जान उसकी सुरक्षा आपके अपने हाथों में है और अपने ही अपना इंतजाम स्वयं कीजिए।
जी डॉक्टर साहब, आखिरी खबर इमरान की सामने आई चोरी पर। Imran Khan के नेतृत्व वाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी अब फंडिंग के मामले में चुनाव आयोग की रडार पर आ गई है। दरअसल पार्टी की फंडिंग को लेकर एक report सामने आने के बाद ये सब कुछ हुआ है। इसके साथ ही पार्टियों को मिलने वाला विदेशी चंदा भी एक बार फिर से राजनीतिक गलियारों की हलचल की बड़ी वजह बना है। चुनाव आयोग को मिली report में कहा गया है कि Imran Khan की पीटीआई को न सिर्फ विदेशों से चंदा हासिल हुआ है, बल्कि कंपनियों से भी बड़ी तादाद में चंदा मिला है। इसमें यहां तक कहा गया है कि जिन अकाउंट्स से ये हासिल किया गया है उनको छिपाया गया। इन कंपनियों की डिटेल और इनके खातों की बड़ी देनदारी को भी छुपाया गया है। सर, Imran Khan की बड़ी चोरी पकड़ी गई है, आगे क्या एक्शन लिया जा सकता है?
देखिए, ये पाकिस्तान का केजरीवाल है। जिन चीज़ों को लेकर के वो चुनाव लड़ा, ठीक उल्टा वही काम किया। Imran Khan जब चुनाव जीतने जीते, उसका कैंपेन क्या था? पनामा पेपर्स, कि किस तरह से नवाज शरीफ जो है वो भ्रष्टाचार में लिप्त थे, विदेशी हिंदुस्तानी कनेक्शंस दिखाए जा रहे थे
जी। जी।
और खुद को ये ईमानदार, खुद को वो केजरीवाल टाइप से, जैसे देखिए Delhi के अंदर पे अच्छे लोगों को राजनीति में लाना है, Punjab में दारूबाज के अलावा कोई नहीं मिला ऐसे चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट, ठीक उल्टा काम।
जी।
अब वहां पे अलग तरह की मुहिम चल गई, चुनाव आयोग फंडिंग वंडिंग को लेकर के वहां पे report स्टार्ट इन लोगों ने किया। तो ये तो खुद को अन्ना हजारे और केजरीवाल के मोल्ड में साबित कर रहे थे कि हम तो ईमानदार लोग हैं, बाकी ये जो पार्टियां हैं सब बेईमान हैं, चोरों की पार्टियां हैं।
हम्म।
तो आपने पहले किसी को सबको चोर कहा, अब कल से जब ये report सामने आई है तब से सब पूरा देश जो है पाकिस्तान के लोग अब Imran Khan को चोर कह रहे हैं।
जी।
और ये टाइमिंग बहुत ही खराब इस report की। महंगाई आसमान छू रही है, पेट्रोल हो, प्याज हो, टमाटर हो, वो आम लोगों के हाथ से बाहर चलाता जा रहा है। आर्थिक स्थिति खराब है, कहीं से कोई कर्ज भी नहीं मिल रहा, कोई इंडस्ट्री नहीं, कुछ नहीं, देश बिल्कुल अस्त व्यस्त हो गया है। और उसके बाद ऊपर से चोरी के इल्जाम।
जी।
तो भाई आपने विदेश से भी पैसे लिए और कंपनियों से लिए, पैसे लिए तो लिए, इसको छिपा दिया आपने, और ये जो छिपाने का जो आपने काम किया वही सामने आ गया है।
जी।
तो अब Imran Khan को सब लोग कह रहे हैं भाई ये नियाजी चोर है, हमारा पीएम चोर है, ये पाकिस्तानियों को अपने हाथ में लिखवा लेना चाहिए कि हमारा पीएम चोर है।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत धन्यवाद इतनी जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।